वेलकम टो माई चैनल और आध हम कंसेप्ट ओफ मैट्रिशीज के बारह में पड़ेंगें ठीक है basically है आपर हमारी पास है एलजेबरा ओफ मेट्रिक्स ठीक है एलजेबरा ओफ मेट्रिक्स एलजेबरा मीन्स इक्वेशन्स ठीक है सबसे पहले तो इसका यूज matrix का कि to find the solution of linear equation linear equation linear का मतलब जिसमे power 1 ओओ जिसमे power 1 ओओ variable की power 1 power of variable are 1 ठीक है variable कितने भी हो सकते हैं लेकिन power उनके 1 होगी किस प्रकार से जैसे हमारे पास है x प्लस 2y minus z equals to 5 इस तरीक की से ठीक है यहाँ पर x, y, z क्या है variables थ्री variables है हमारे पास x, y, z ठीक है और उनकी power क्या है 1, 1, 1 ठीक है इस तरीक के से तो इसका user to find the solution of linear equation ठीक है linear equation सबसे पहले की matrix की definition ठीक है सबसे पहले की it is the collection of elements ठीक है but it is the collection of elements ठीक है जैसे मान लीजिए हमारे पास है 3% है जैसे रोहन है विने है और critique का ठीक है उनके पास है books, pens ठीक है जैसे रोहनके पास है 2 books है 3 pen है विने के पास है ठीक है और critique के पास है इस तरीक के से ठीक है अब है matrix सबसे पहले की जो यहां पर नंबर लिखे गए है जो नंबर हमारे पास 2, 3, 5, 7, 10 ठीक है उनको जब हम एक rectangular array के अंदर लिखेंगे जैसे 2, 3, 5, 6, 7, 10 ठीक है rectangular array के अंदर इस तरीक के से ठीक है rectangular array जिसमे जो original lines है horizontal का मतलब left to right इस तरीक के से left to right ठीक है उनको हम रोज कहेंगे ठीक है रोज और उपर से निच्छे मतलब top से bottom की तरफ उनको columns बोलेंगे ठीक है इस तरीक के से ठीक है जैसे आपर कितनी रोज है एक दो और तीन ठीक है और columns कितनी है उपर से निच्छे एक दो ठीक है तो matrix क्या है इस दी collection of elements ठीक है collection of elements but in which each position is definite ठीक है मतलब कि सबसे पहले matrix में मारे पास है कि जो numbers है वो rectangular area के अंदर हूँ rectangular area के अंदर हूँ इस तरीके से ठीक है फिर number of rows हो हमारे पास number of rows हो ठीक है जैसे m से denote कर लेते है rows को फिर columns number of columns को n से denote कर लेते है ठीक है तो matrix में ये तीन बेसिक बात है ठीक है rectangular area हो rows हो और columns हो ठीक है तो हमारे पास proper definition of matrix की क्या होगी definition ठीक है a set of m into n numbers ठीक है real हो या फिर complex ठीक है arranged in form of order ठीक है ठीक है जिसम में हमारे पास क्या क्या हो set of m set of m rows हो ठीक है ठीक है n numbers is called m cross n matrix ठीक है proper definition of matrix जैसे यहाँ पर a set of m into n numbers जैसे m into n का मतलग हमारे पास यहाँ पर numbers जैसे नमबर है 1 2 3 ठीक है 0 भी हो सकता minus 1 भी हो सकता है 1 by root 2 भी हो सकता है minus 1 by जैसे 3 by square root of 5 कुछ भी हो सकता है i8 भी हो सकता है i8 का square फिर कुछ भी हो सकता है yellow या फिर complex complex का मतलब जिसमें i8 हो i8 मतलब क्या हो root में negative ठीक है root में negative तो जो हमारे पास है इस set of m into n numbers मतलब की arrangement of क्या है matrix it is the arrangement जीसमें मारे पास m into n numbers का मतलब है कि m rows होंगे और n columns होंगा जैसे हमारे पास rowan के पास थी 2 books ती और 3 pen ठीक है मतलब की क्या था basically हमारे पास है की set of m rows m rows में क्या क्या थे rowan, winner और kritika ठीक है consist n numbers मतलब books और pen ठीक है अब यहां पर है मारे पास सबसे पहले कि m cross n इसको पढ़ेंगे हम m by n क्या होगा m by n matrix ठीक है m क्या है number of rows और n है हमारे पास number of columns ठीक है तो जैसे आपर number of rows कितनी हमारे पास 1 2 3 ठीक है और number of columns number of columns कितनी है एक 2 और 3 जब इनकी multiplication जैसे किस तरीके से पढ़ेंगे इसको 3 by 3 ठीक है 3 by 3 और इसी को इसी को हम order of matrix बोलते है ठीक है order of matrix represent by m by n इस तरीके से ठीक है इसके बाद हमारे पास कि notation of matrix ठीक है notation of matrix जैसे एक matrix इस तरीके से दिखाए जाएगी aij और उसकी rectangular area के अंदर या फिर या अपर parallel ठीक है basic ले तो rectangular के अंदर है ठीक है हमारे पास matrix की notation ठीक है फिर है order of matrix order of matrix m by n मतलब number of rows और एंदर number of columns ठीक है और जो हमारे पास है जैसे अब matrix इसके बड़ाबर ठीक है तो इसी को हम रिपर्जेंट करते है किसी matrix को रिपर्जेंट करते है किसी capital letter से a, b, o, c, o कुछ भी ठीक है इस matrix को इस तरीके से ठीक है e, i, j हम माल लीजिए हमें यही पर construct करनी है construct करनी है जैसे 2 by 3 ordered matrix ठीक है किस तरीके से e, i, j किसके बड़ाबर हो i into j ठीक है यहाँ पर e, i, j हो यहाँ फिर e, m, n e की भात है ठीक है यहाँ पर i क्या है number of rows और j क्या होगे number of columns ठीक है अब हमें construct करने 2 by 3 ordered matrix 2 by 3 ordered matrix का मतलब है जैसे e matrix करने हमें construct ठीक है इस तरीके से जिसमें क्या हो 2 तो हमारे पास क्या हो row हो 2 तो row हो इस तरीके से एक यहाँ पर हो एक यहाँ पर हो ठीक है 2 by 3 3 का मतलब 3 क्या हो number of columns ठीक है उसको सबसे पहले क्या represent करेंगे उन elements को या फिर numbers को matrix के अंदर a 1 1 ठीक है a 1 1 का मतलब है कोई number है जिसकी first row क्या है 1 और column क्या है 1 फिर है a 1 2 जैसे row तो यह हमारे पास first है ठीक है यहाँ पर second column होगा और यहाँ पर third column होगा अब next row है next row second ठीक है यहाँ पर column क्या होगा first यहाँ पर second और यहाँ पर column third इस तरीक किसी ठीक है यहाँ पर कोई भी condition हो सकती है और किसी भी कोई इसी भी order की matrix construct करने को कह सकते हमें ठीक है जैसे यहाँ पर क्या basically a, i, j, k, s के बराबर है i into j ठीक है i into j यहाँ पर हमें a, 1, 1 का मतलब है कि i की value 1 रखेंगे a, 1, 1 का मतलब और j कितना है 1 इस तरीक के से तो क्या element होगा 1 क्या होगा यहाँ पर 1 इस तरीक के से फिर i के जगा है 1 और j कितना होगा 2 तो 1 multiply by 2 2 इस तरीक के से यहाँ पर क्या होगा 1 into 3 इस तरीक के से फिर यहाँ पर a 2 into 1 i यहाँ पर क्या है इसके लिए i है 2 और j कितना है 1 तो 2 multiply by 1 2 यहाँ पर 2 into 2 4 2, 3, 6 इस तरीक के से ठीक है अब जो matrix के definition थी उसमें क्या था हमारे पास कि m into n numbers जो matrix के अंदर numbers होंगे जो numbers होंगे वो तो real और complex हो सकते हैं क्या हो सकते हैं real और complex लेकिन join counter होगा m into n या फिर i by j इस तरीक के से ठीक है वो क्या होंगे आपर m और n whole number ठीक है m n r whole number मतलब की whole number का मतलब है 0 1 2 3 up to infinity तक ठीक है minus कभी भी नहीं होंगे मारे पास ठीक है minus कभी भी नहीं होंगे ठीक है अब next मारे पास यहाँ पर types of matrices ठीक है types of matrices सबसे पहले हमारे पास की row matrix ठीक है row matrix row matrix का मतलब है जिसमें 1 row 1 row ठीक है और column कितने हों column n हों ठीक है column कितने भी हो सकते है जैसे किस तरीके से कोई matrix है जैसे A से denote करते है किस तरीके से ये उसके element है ठीक है इस तरीके से तो row कितने हैं हमारे पास यहाँ पर row तो एक ही है 1 by column कितने है 1, 2, 3 तो किस order की matrix है 1 by 3 1 by 2 की भी हो सकती है 1 by 1 की भी हो सकती है ठीक है मतलब इस order क्या होगा है यहाँ पर 1 by n ठीक है n का से 1 से मतलब natural number second है मारे पास यहाँ पर है column matrix इसमें क्या होगा 1 column हो और n क्या हो मारे पास रोज हो किस तरिक्के के होगी जैसे 0, 1, 2 इस तरिक्की से यहाँ पर horizontal की तरह होगी matrix और यहाँ पर vertical की जगए अब next हमारे पास rectangular matrix ठीक है rectangular matrix जैसे आपर order क्या था हमारे पास रो कितनी है 3 और column ही इस तरिक्के से rectangular matrix होती है जिसमें जो order होगी था है m by n order होगी था है m by n ठीक है m n के equal now मतलब की जैसे किस तरिक्के की हो सकती है कोई matrix ही मान लिजी एक दो तीन इस तरिक्के से numbers है उसमें तो इसका order क्या है आपर m कितनी है रोज कितनी है 2 और columns 3 मतलब m n के बरापर now तो rectangular matrix next हमारे पास है यहाँ पर square matrix ठीक है square matrix square matrix में जो order होता है m by n उसमें m equals to n मतलब की number of rows number of columns के equal होंगी ठीक है इस तरिक्के से जैसे यह matrix हमारे पास है 1, 2, 3, 4 ठीक है रोज कितनी है आपर 1, 2 2 by columns 1, 2 इस तरिक्के से ठीक है मतलब की m और n equals हों उसको हम square matrix बोल लेंगे ठीक है तो square matrix किस-किस order के हो सकती है क्या-क्या order हो सकता है square matrix का 1 by 1 ठीक है मतलब जिसमें एक ही element हो किस तरिक्के से इस तरिक्के से जैसे इसमें क्या है एक ही row है और एक ही column है इस तरिक्के से 1 by 1 2 by 2 3 by 3 4 by 4 और मतलब की n cross n जैसे यहाँ पर तो उता है order m cross n यहाँ पर क्या केसे सकते हैं इसको m cross m या फिर n by n ठीक है मतलब की equal हो अब तो infinity तक ठीक है next है मारे पास diagonal matrix क्या है diagonal matrix ठीक है मतलब अब square matrix पर एक एक condition अपलाई होगी और उसका party है मतलब की सबसे पहले diagonal matrix diagonal matrix का मतलब है आपर जैसे यह matrix हमारे पास diagonal matrix होती है जैसे आपर जो diagonal element है ठीक है diagonal element है वो तो non zero वो तो क्या हूँ diagonal element non zero ठीक है और जो बात की elements है वो zero इस तरीक की से ठीक है तो किस order गे सब से पहले थ्री बाई थ्री की ठीक है और यहाँ पर diagonal elements का मतलब है इस तरीक की से अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक rectangle है अमारे पास इस तरीक की से एक कोई rectangle है ठीक है rectangle और उसके कितने diagonals होते है दो यह भी diagonals है और यह भी से ठीक है मतलकि दो diagonal लेकिन matrix में इसी को हम diagonal करेंगे ठीक है इसी को principal diagonal ठीक है principal diagonal ठीक है तो diagonal matrix क्या आमारे पास की कोई square matrix क्या होगी square matrix ठीक है square matrix जिसके diagonal element तो non-0 diagonal element तो non-0 और बाकी 0 ठीक है next है मारे पास यहाँ पर diagonal के बाद है scalar matrix ठीक है scalar matrix तो scalar matrix क्या जैसे कोई matrix हमारे पास है तू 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 इस तरीक के की है ठीक है तो इस counter क्या है 3 by 3 ठीक है 3 रोज है और 3 कोलंस है ठीक है scalar matrix क्या होगी सबसे पहले scalar matrix होगी square matrix ठीक है square matrix का मतलब order same होगे फिर scalar matrix क्या हमारे पास diagonal matrix भी है ठीक है diagonal matrix भी है मतलब की diagonal elements तो non zero है ठीक है diagonal element non zero है और बाकी zero ठीक है और इसके बाद जो इसमें condition वो है कि जो diagonal element है वो क्या होगे equal होगे वो क्या होगे आपर equal होगे मतलब जैसे आपर 2 2 है 3 3 4 4 1 1 इस तरीक के से हो सकते है ठीक है मतलब की सबसे पहले square matrix उसमें condition apply की diagonal matrix होगी और उसमें condition apply की scalar matrix ठीक है अब next हमारे पास है unit matrix ठीक है unit matrix या फिर identity matrix ठीक है तो सबसे पहले इसकी definition unit matrix क्या होगी सबसे पहले तो होगी square matrix ठीक है सबसे पहले होगी square matrix ठीक है जिसमें क्या होगे जो non-diagonal element होगे ठीक है ठीक है वो 0 होगी जैसे कोई matrix है हमारे पास है इस तरीक की ठीक है सबसे पहले हमारे पास जैसे 0 0 non-diagonal इस तरीक की से ठीक है और यहाँ पर diagonal होगे diagonal elements होगे वो क्या होगे diagonal elements 1 के इकवल होगे ठीक है 1 होगे 1, 1, 1 इस तरीक की से ठीक है तो सबसे पहले थी है हमारे पास यहाँ पर की square matrix square matrix का मतलब जिसमें order से मो ठीक है square के बाद थी हमारे पास diagonal matrix ठीक है diagonal matrix diagonal matrix square matrix तो होगी और उसमें non-diagonal element 0 ठीक है next हमारे पास की यहाँ पर है जैसे scalar matrix scalar matrix का मतलब है आपर जैसे जिसमें जो diagonal element होगे diagonal element होगे वो equal होगे क्या होगे वो equal होगे और इशी में एक condition apply कर दे कि जो diagonal और equal to 1 होगे diagonal element equal ठीक है and equals to 1 अगर वो equals to 1 है तो क्या होगी unit matrix यहाँ अगर यहाँ पर यहाँ पर एक एक condition apply किये तो जो unit matrix है वो scalar भी होगी diagonal भी होगी और square matrix भी होगी जो scalar matrix है वो diagonal होगी square होगी लेकिन scalar matrix unit matrix कभी भी नहीं होगी ठीक है जैसे तो यहाँ पर जैसे scalar matrix में जैसे मारे पास कोई matrix है जैसे सबसे पहले तो non diagonal element क्या होगे 0 होगे ठीक है तो क्या होगे आपर मतलब कि 1 से लग 2, 2, 2, 3, 3, 3 minus 1 हो सकता है यहाँ प्रतीनों जगे 1 by root 2 ठीक है मतलब कि नंबर क्या थे हमारे पास सदियल या complex ठीक है इस परकार से लेकिन जब यह सारे 1 के equal हो तो उसको हम यूनिट matrix कहेंगे ठीक है next हमारे पास है triangular matrix ठीक है triangular matrix दो टाइप की होती है ठीक है सबसे पहले है अपपर triangular matrix ठीक है अपपर triangular matrix जैसे कोई matrix है हमारे पास यहाँ पर मान लेजिए जैसे 1, 2, 3 माइनस 4 2, 5 ठीक है और यहाँ पर है 0, 0, 0 मतल कि अपपर triangular matrix में जो diagonal element वो भी non-0 होंगे और जो diagonal से निच्चे जो जैसे आपर principal diagonal यह है हमारे पास जो इच्चे निच्चे होंगे वो सारे 0 होंगे ठीक है और जो उपर है वो 0 भी सकते और ना भी ठीक है तो उसी हम अपर जिस में क्या हों elements below principal diagonal ठीक है principal diagonal और 0 ठीक है वो सारे किसके ब्रापरों 0 नेक्स्ट इस की टाइप हमारे पास लोवर ट्रेंगुलर मेट्रिक्स ठीक है लोवर ट्रेंगुलर मेट्रिक्स अपर में निच्चे वाले 0 होंगे और लोवर में उपर वाले किस तरीके से जैसे यह आपर है कोई भी नंबर से हमारे पास इस तरीके का भी हो सकता है ठीक है तो जो अपर होंगे डाइगनल प्रिंसिपल डाइगनल से उस मेट्रिक्स को क्या कहेंगे हम लोवर ठीक है लोवर ट्रेंगुलर मेट्रिक्स ठीक है इसके बाद next अमारे पास zero matrix ठीक है? zero matrix zero matrix के सबसे पहले definition क्या हमारे पास की? all elements of a matrix are zero ठीक है? किसी भी matrix का element क्या हो? zero ठीक है? जैसे कोई matrix हमारे पास इस तरीक्य की भी हो सकती है ठीक है? order कुछ भी हो सकता है मतल कि वो square भी हो सकती है और rectangular भी हो सकती है rectangular कैसे? इस तरीक्य से जिसके सारे element क्या हो? zero ठीक है? जैसे आपर order क्या है? one by one और यहापर क्या है? two by three मतल कि two rows है three columns है इस तरीक्य से ठीक है और उस matrix को 0 से या फिर O से denote करते हैं ठीक है 0 matrix को next हमारे पास है comparable matrix ठीक है comparable matrix कि दो matrix compare का बहुँगे compare का मतलग किसी 2 के बीच में ठीक है comparable matrix इसकी condition है कि जो हमारे पास है order होता है वो क्या हो same हो दो matrix का same order हो तो उसको comparable matrix कहेंगे कि इस तरीके से जैसे मान लीजिए मारे पास कोई A matrix है इस तरीके से और हमारे पास B matrix है मान लीजिए है इस तरीके से ठीक है तो इनका order क्या है दो तो रोज है और तीन कोलम है मतलग 2 by 3 और इसका भी 2 by 3 तो comparable matrix क्या होंगे इसमें same order हो दो matrix का same order और यहां पर last है मारे पास कि equality of matrices ठीक है मतल कि दो matrix equal कब होंगी इसमें condition हमारे पास की सबसे पहले तो है same order और साथ की साथ क्या होंगारे पास है की elements in corresponding position are equal ठीक है मतल कि order तो same होगा ही equality में लेकिन जो elements होंगे जिसकी corresponding position किस परकार से जैसे मान लेजिए मारे पास matrix है इस तरीक के सी ठीक है matrix है इस तरीक के से है मारे पास equality का मतल है बीच में equal का sign ठीक है बीच में क्या होगा equal का sign और हमारे पास है जैसे इस परकार से इनका order तो सेम है मारे पास जैसे 2 by 3 की है दो matrix 2 by 3 order की है और इसमें क्या है जो corresponding position होगी corresponding position का मतल है इस element को क्या लिख सकते हैं थरी को क्या लिख सकते हैं यह one one मतल कि first row first column का element क्या थरी ठीक है और यहां इस matrix में क्या हमारे पास है यह one one किसके बराबर है यहां पर एक ए ठीक है तो एक किसके बराबर होगा थरी यह इस तरीके से ठीक है यह थरीके बराबर होगा 77 के equal है तो b की क्या value होगी 8 b की value होगी 8 और c किसके बराबर होगा 0 की मतल कि जो corresponding position होगी elements की वो किसके बराबर होगी equals होगी ठीक है comparable matrix में बीच में equal का sign नहीं होता ठीक है मतल कि दो matrix अलग से और equality में equal का sign same order और साथ की साथ position of corresponding position ठीक है वो क्या होगी equal होगी ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी हो तो इसको like कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए तब तक के लिए thank you